हेलो, नमस्कार दोस्तों, दोस्तों आज मैं आप लोग के लिए बहुत ही महतुपूर कोश्चन लेके आया हूँ और ये कोश्चन अक्सर एक्जामों में पूछे जाते हैं और कई बार एक्जामों में ये कोश्चन पूछे जा चुके हैं तो ये मेरा सातमा वीडियो है दोस्तों जो की काफी important वीडियो है आए दोस्तों हम सुरू करते हैं सही सुमिलित है Prince of Wales Museum कहा है मुंबई में Indian Museum कहा है कोलकाता में कैलास मंदिर जो है वो एलोरा गुफा नंबर 16 से सम्बंदित है ये बहुत ही फेमस है ये कैलास मंदिर एकास पत्थर में ये बना है पद्मपाडी बोधिस्षत ये अजन्ता गुफा नंबर 1 में ये चितर है बहुत ही फेमस ये सबी चीज़े हैं आप अच्छे से इसे नोट करें सही सुमेलित है पोटाइटो इटर जो पेंटिंग है बहुत ही फेमस है आलू भच्छी या आलू खोर इसे बोलते हैं वान गॉप की पेंटिंग है नाइट वाच इसे रातरी पहर इसे बोलते हैं और ये रेमरा की बहुत ही फेमस पेंटिंग राफटाप मेडूसा मेडूसा का बेड़ा ये जेरिकाल्ड थियोडोर जेरिकाल्ड की पेंटिंग है जो रोमान सवादी कला के बहुत अच्छा नमूना उन्होंने प्रस्तुत किया है सहीद असमारक सहीद असमारक जो है वो डीपी राय चोधरी का इस कप्चर है जो कि बहुत ही फेमास है सही सुमिलित है लाइम स्टोन वो जर्मनी से संबन दीत है पपायरस जो है मिसर से संबन दीत है चल कास्ट प्रकार चीज से संबन दीत है अपसेट इंग्लेंड से संबंदी थे सही सुमिली थे वुड ब्लाग वुड ब्लाग 220 इसा पूर प्रिंटिंग प्रेस 1440 वुड ब्लाग जो है 220 इसवी से संबंदी थे प्रिंटिंग प्रेस 1440 इसवी से संबंदी थे अमलांकन पंद्रह सो 1590 से संबंदी थे चल टाइब 1040 से सम्मंदी थे यह सही सुमलित है दप्रिहिस्टोरिक पेंटिंग जो पुस्तक है वो ए ह ब्राडड़िक द्वारा लिखा है इनका पूरा नाम है एलन होटन ब्राडडरिक The Prehistoric India नमक पुस्तक इस्टवर्ट पिगाट ने लिखा है The Story of Art नमक पुस्तक G.H. गोंबरिच ने लिखा है The Art of India इस्टेला क्रेमडिसरी ने लिखा है सही सुमिलित है बादामी गुफा मंदिर जो है वो चालू के काल से सम्बंदी थै बराबर की गुफाएं मौरिकाल से सम्बंदी थै एलिफेंटा की गुफाएं कलचूरी से सम्बंदी थै उदरगिरी की गुफाएं गुप्तकाल से सम्बंदी थै बहुत ही फेमस यह सभी गुफाएं हैं आप अच्छे से दोस्तों इसे याद करें अगला question सही सुमिलित है जानवान आइक दा बीट्रोथल आफ दा आर्नो किनी से संबंदित है रोजियत वान डेर वेडन दा डिसेंट फ्रम दा क्रास संबंदित है लियोनार्द दा विंची लियोनार्द दा विंची की जो फेमस पेंटिंग है बहुत ही फेमस पेंटिंग है माइकल अंजलो दा डाइंग स्लेव बहुत ही फेमस है सही सुमिलित है इसामू नागुची ये ओरियंटल आर्ट से संबंदित है एटियन हाजदू एट्रू स्केन आर्ट से संबंदित है हेन्री मातिस प्रिमिटिव आर्ट से संबंदित है सही सुमिलित है सही सो मिलित है सेंटर इस्प्रेट प्रिंट एंड पिरियर्डिकल एडवर्टाइजिंग से सम्बन दित है टाइमस स्क्वाइर ओ ओ एडवर्टाइजिंग से सम्बन दित है इस्टाग्राम सेलफोन एंड मोबाइल एडवर्टाइजिंग से सम्बन दित है नेटिव एड्स ये आनलाइन एडवर्टाइजिंग से सम्बन दित है सही सो मिलित है कोल गेट एक्टिव साल्ट अनुसका सर्मा से संबंदी थे लोरियल पेरिस दीपिका पादुकोर से संबंदी थे BMW इन इंडिया सचिंते नूलकर से संबंदी थे टाटा मोटर्स लियोनेल मैसी से संबंदी थे जो की बहुत important question है तो दोस्तों यदि हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो हमारे चैनल को ज्यादा से ज्यादा like, subscribe और share करें हमारे यूटूब चैनल पर comment करके बताएं का आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है दोस्तों इसी प्रकार से visual art से संबंदित important वीडियो मैं आप लोग के लिए लाता रहूँगा धन्यवाद दोस्तों